हेलो एवरीवन, स्वागत है दोस्तों आपका मेरे चैनल पे। मैं Prashant Kumar Shukla advocate. साथियों, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे Civil Judge Exam 2023 जो कि एमपी में होता है। और बाकी तो आपको पता है कि मध्य प्रदेश में हाल ही में इससे रिलेटेड एक हाई कोर्ट का जजमेंट भी था, जिसमें ये कहा गया कि Civil Judge Exam 2023 के लिए तीन साल की प्रैक्टिस या 70 परसेंट llb अंकों की शर्तें लागू नहीं करेंगे, मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट से कहा। मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने शुक्रवार को यानी कि 15 दिसंबर 2023 को सुप्रीम कोर्ट को सूचित किया कि सभी उम्मीदवारों को सिविल जज जूनियर डिवीजन यानी कि जिसे एंट्री लेवल की जो भर्ती परीक्षा 2023 यानी कि सिविल जज Exam में शामिल होने की अनुमति दी जाएगी, भले ही वह न्यूनतम तीन साल की योग्यता आवश्यकता को पूरा करते हों। llb परीक्षा में नामांकन या 70 परसेंट के जो अंक के बाद प्रैक्टिस करें। हाई कोर्ट द्वारा दी गई इस दलील के आधार पर सुप्रीम कोर्ट ने अंतिम रूप से सभी उम्मीदवारों को, जिनमें वे सभी शामिल हैं जिन्होंने न्यायालय से संपर्क नहीं किया, 18 दिसंबर को होने वाली परीक्षा में उपस्थित होने की अनुमति दी। या याचिकाओं के नतीजे के अधीन होगा। इन आवश्यकताओं की वैधता को चुनौती देते हुए जो मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के समक्ष लंबित है। 23 जून 2023 को मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने मध्य प्रदेश न्यायिक सेवा यानी कि भर्ती और सेवा की शर्तें जो कि नियम उन्नीस सौ चौरानवे में संशोधन किया, जिसमें नियम सात जी के तहत नामांकन के बाद बारह न्यूनतम तीन साल का अभ्यास अनिवार्य हो गया। परीक्षा के लिए पात्र होने के लिए कम से कम छह उपस्थिति या ऑर्डर शीट प्रस्तुत करनी होगी। इसके अभाव में अन्य अनिवार्य आवश्यकताएं पहले प्रयास में किसी भी बैकलॉग या एटीकेटी में उपस्थित हुए बिना संचित ग्रेड पॉइंट और औसतन न्यूनतम जो 70 परसेंट है समान वर्ग और एस सी एस टी में 50 परसेंट के स्कोर करना था। इस आवश्यकता को दो वकीलों ने मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के समक्ष चुनौती दी, जबकि आवेदन की अंतिम तिथि 18 दिसंबर 2023 है। हाईकोर्ट ने याचिकाकर्ताओं को 14 जनवरी 2024 को होने वाली परीक्षा में भाग लेने वाले अंतिम छुट्टी छुट्टी देने से इनकार कर दिया। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट में विशेष अनुमति याचिका दायर की गई। संशोधनों को चुनौती देते हुए जो रिट याचिकाएं भी दायर की गई। निर्देश पर जो हाई कोर्ट की ओर से उपस्थित सीनियर advocate ने और उसके समक्ष यह प्रस्तुत किया कि हाई कोर्ट सभी उम्मीदवारों को सिविल जज परीक्षा 2022 यानी कि जो विज्ञापन है 17/11/2023 का जूनियर डिवीजन के लिए भाग लेने की अनुमति दे देगा, जो मध्य न्यायिक सेवा भर्ती और 19 के नियम उन्नीस सौ चौरानवे के अनुसार पात्रता रखते हैं, जैसे कि संशोधन की तारीख यानी तेईस छह दो हज़ार तेईस से पहले था। इसके अतिरिक्त यह भी उल्लेख किया गया था कि इस संबंध में शुद्धि पत्र जारी किया जाए और दैनिक समाचार पत्रों के व्यापक रूप से प्रचारित किया जाए।
हाई कोर्ट के उपस्थित सीनियर वकील द्वारा दिए गए बयान के मद्देनज़र और कोर्ट ने अंतिम रूप से सभी उम्मीदवारों को आवेदन भरने की अनुमति देते हुए उन लोगों सहित जिन लोगों ने अदालत में संपर्क नहीं किया है वो अंत रूप से प्रारंभिक भाग लेने की अनुमति देते हैं। और लिखित परीक्षा जो कि मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के समक्ष नियमों के विरुद्ध चुनौती के परिणाम के अधीन है। और याचिकाकर्ताओं की ओर से सीनियर advocate ने और जो पेश हुए, जो इम्पोर्टेंट चीज़ कोर्ट के समझ रखी, उन्होंने ये भी तर्क दिया कि याचिकाकर्ताओं ने उन्नीस सौ चौरानवे के नियमों में पात्रता मापदंड से यह संशोधन जिससे पहले ही हटा दिया गया, उसको पूरी तरह से फिर से लागू किया जाए। मामले की सुनवाई मध्य प्रदेश हाई कोर्ट द्वारा की जा, गई जाएगी और समान संभवतः फरवरी 2024 के अंत तक इसका निपटारा कर दिया जाएगा। जो ये केस टाइटल है ये मोनिका यादव और अन्य बनाम मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के अन्य के मामले में है, जिसका रिट पिटीशन सीरियल नंबर है तेरह अस्सी दो हज़ार तेईस और साथ ही साथ तेजा त्रिपाठी और अन्य के साथ और बनाम मध्य प्रदेश राज्य के मामले जिसका तेरह सौ अंठानवे आब्लिक दो हज़ार तेईस ही है। तो आशा करते हैं ये जो जजमेंट है Civil Judge Exam 2023 ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हुआ होगा और जितने भी कैंडिडेट हैं उनके लिए भी हेल्पफुल हुआ होगा। आपके कोई भी क्वेरी तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा या हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर भी हमसे संपर्क कर सकते हैं। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो, एक नेक्स्ट जजमेंट सीरीज़ के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।